युक्रेन से युद्ध शुरू होने के बाद रूस में अब तक अपने सैने हत्यारों और सैने ख्षमता को काफी अपग्रेड कर लिया है अमेरिका भले युक्रेन को अपने बहतरिन हत्यारों की सप्लाई कर रहा है लेकिन कई रिपोर्ट में ये बात कही जा चुकी है कि रूसी हत्यारों के आगे युक्रेन को दिये गए अमेरिकी हत्यार कहीं नहीं टिकते हैं रूस ने कई ऐसे हत्यार और बम तयार किये हैं जो बहुत ही घातक है ऐसे ही एक घातक बम से रूस ने युक्रेम पर हमला कर दिया है रूस ने युक्रेम की एक बहुमंजिला इमारत के करीब एक बम गिराया जिससे आसपास के घर पूरी तरह से नश्ट हो गए और जमीन धस गई बंग गिरने के बाद जमीन पर एक गड़ा बना और फिर उससे एक आग का गोला उठा जिससे बहुमंजिला इमारत की छट उड़ गई और उसके तीन मंजिलों में भयानक आग लग गई रूसी सैने ब्लॉगर दावा कर रहे हैं कि रूस ने जो बंग गिराया है वो तीन हजार किलोग्राम के गलाइट बंग की इस टेस्टिंग है इसे फैब 3000 के नाम से जाना जाता है इस गोले में डेर टन विस्पोटक भरा होता है ये बंग सोवियत यूक के बंग का अपग्रेड़ वर्जन है ये अपने पुराने मॉडल की तुलना में दोगुने भारी, दोगुने विनाशकारी है इन्हें अपग्रेड कर फिक्स्ट विंग और जीपिस सिस्टम के साथ जोड़ा गया है इन्हें ऐसे बनाया गया है कि ये बंग यूक्रेणी एंटी एर डिफरेंस सिस्टम की पकड़ में भी नहीं आते इस बंग के अन्य मॉडल 5500 और 5500 है यूक्रेण में फेके गए बंग के बारे में दावा किया जा रहा है कि ये एक किलोमेटर से भी अधिक दायरे में अपना कहर बर पाते हैं हाला कि यूक्रेणी अधिकारी समले में इस्तिमाल किये हतियार को लेकर कोई दावा नहीं कर रहे है उनके मताबिक बिल्डिंग में हमला करने के लिए किस बंग का इस्तिमाल किया गया है ये जाज के बाद ही पता चलेगा हाला कि उन्होंने कहा कि अगर ग्लाइड बंग गिराये जाने की पुष्टी हो जाती है तो ये फेब 3000 का पहला सुबूत होगा इसको लेकर विश्लिशकों का कहना है कि अगर रूस ने फेब 3000 को लाँच करना सीख लिया है तो ये उसकी एक बड़ी उपलब दी है ये युकरेन सेना के खिलाफ रूस की इक्षमता को बढ़ाने वाला है युकरेन के एक फेमस पत्रकार इलिया पुनुमारिंकों ने एक्स पर लिखा कि ग्लाइड बमों को मार गिराना बेहत मुश्किल है उनके मताबिक इन बमों में किये गए नेविगेशन मॉडिफिकेशन का मतलब है कि उन्हें युकरेनी एर डिफेंस की सीमा से परे रूसी इक्षत्र के भीतर से भी लॉंच किया जा सकता है इससे देखते हुए अब अमेरिका ने कह दिया है कि युकरेनी सेना को अब अमेरिका दोरा दिये गए लंबी दूरी की मिसाइलों से रूस के अंदर भी हमला करने की अनुमती है इससे युकरेन को गलाइड बमो को उनको लॉंच की जाने वले जगह पर ही रोकने में मदद मिलेगी इधर युकरेनी नेताओं का कहना है कि रूसी गलाइड बमो से निपटने के लिए अमेरिका निर्मित F-16 लड़ा को विमान महत्तपूर है पिछले माई नहीं युकरेनी राश्च्पती के एक करीवी ने कहा था कि गलाइड बमो के खलाफ एर डिफेंस सिस्टम भी बहुत उप्योगी नहीं है इसका मुकाबला सिर्फ F-16 से होगा आपको बता दे कि युकरेन की मदद के लिए कई एरोपिय देशों ने F-16 फाइटर जेट देने का वादा किया है सभी को मिला कर युकरेन को लगभग 80 फाइटर जेट मिलने है जिनमें से F-16 की पहली खेप जल्दी युकरेन पहुँचने की उम्मीद है इससे युकरेन हवा में रुसी लड़ागों विमानों का मुकाबला करने में मदबूत होगा